नमस्कार, मैं डॉक्टर स्वाति मिश्रा आज एक वीडियो के साथ फिर से आपसे मिल रही हूँ। आज का जो वीडियो है आप देख सकते हैं risk society. Risk society एक ऐसा कंसेप्ट है जो मॉडर्निटी, जो पोस्ट मॉडर्निज्म है उसके संदर्भ में इस कॉन्सेप्ट को हम पढ़ते और पढ़ाते हैं। और मेरे ख्याल से बहुत सारे आप लोग ऐसे सब्सक्राइबर होंगे जिनका ये कंसेप्ट अभी क्लियर नहीं होगा। तो मैं कुछ ऐसे भी कंसेप्ट को बीच बीच में लाती रहती हूँ जो सच में टफ होते हैं, पर टफ इन सेंस में होते हैं ना कि हम उसको पढ़ते नहीं हैं। अगर हम उसको कायदे से पढ़े तो वो कॉन्सेप्ट डेफिनेटली हमें समझ में आने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सबकी तरफ से बहुत सुंदर सुंदर बहुत प्यारे प्यारे comments मिलते हैं, उसके लिए आप सभी को thank you, thank you so much. और अभी भी बहुत ऐसा परसेंटेज है जो मेरे वीडियो को देखता है पर आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। कमेंट तो बुरा नहीं देते हैं, फिर सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हैं, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए। और मैं पहले ही कही हूँ कि मैं ऑलरेडी जॉब में हूँ, तो मैं बहुत पैसे के लिए ये काम नहीं कर रही हूँ, क्योंकि यूट्यूब का एक होता है ना कि उससे बहुत पैसे कमाना, ऐसा कुछ नहीं है। बस मैं बहुत सारे लोग तक पहुँचूँ, लोगों को मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आए, लोग मुझे जाने, मैं बेसिकली इसी के लिए काम कर रही हूँ यूट्यूब पे। और डेफिनेटली ई कंटेंट आज के समय में बहुत अच्छा काम है, जो ऐसे लोग हैं जिनको चीज़ें नहीं मिल पाती हैं उनको भी मिल जाता है। और चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले के वीडियोस को भी देखते रहिए, समझते रहिए कॉन्सेप्ट Sociology के। आप देखते रहेंगे तो आपके कंसेप्ट जो हैं छोटे-छोटे वो पूरी तरह से क्लियर होते चलेंगे। तो आज हम लोग risk society पढ़ने वाले हैं। देखिए ये Ulrich Beck का कंसेप्ट है। Ulrich Beck को और गिडन्स को दोनों को ही इस कंसेप्ट से जोड़ा जाता है। तो ये Ulrich Beck की बुक ही है, बुक का नाम है Risk Society towards a new modernity. It is the book of Ulrich Beck. Uh, Ulrich Beck uh, give the concept of risk society. Sometimes the Giddens also is uh, also connected with this concept. Okay, तो चलिए ये स्टार्ट है। आप ये सबसे पहले Ulrich Beck की risk society ये बुक ऐसे ही आती है, मैंने इसका इमेज लिया है और आ, ये है Ulrich Beck. मैंने इसलिए इनका इमेज भी लगाया कि आप सभी इनको पहचाने। अब कितना जब आप risk society को के कंसेप्ट को समझेंगे ना तो आपको लगेगा कि सच में हम लोग भी ऐसी चीज़ों को देखते हैं बट हम नहीं एनालाइज कर पाते, हम ऐसे कंसेप्ट को नहीं दे पाते। कितना अच्छा कंसेप्ट risk society का दिया है। हिंदी में कई जगह इसे हम जोखिम समाज के रूप में समझते हैं, ठीक है।
आगे मैं ये बताना चाह रही हूँ, मैंने अभी वर्बली बताया भी है, तो theories of risk society Ulrich Beck and Anthony Giddens दोनों का नाम इससे कनेक्ट है। बेक ने 1992 में risk society towards a new modernity ये बुक दी, ये बुक लिखी, और 99 में एक दूसरी बुक आती है वर्ल्ड risk society की। ओके, तो बेक की दो बुक risk society से जुड़ी हुई है, एक है risk society towards a new modernity, book का नाम भी पूछा जा सकता है, and the second book is world risk society which was published in year 1999. Okay, uh, now we are moving towards Giddens, Anthony Giddens. Anthony Giddens की एक बुक आती है 1990 में, consequences of modernity. Okay, and second book 1991 में अगेन दूसरी बुक आती है एक ही साल बाद, modernity and self identity, self and society in the late modern age, ये एंथनी गिडेंस की दूसरी बुक है। तो बेसिकली risk society को हम Ulrich Beck से कनेक्ट करते हैं, कई जगह पे Ulrich Beck and Anthony Giddens दोनों के ही नाम इससे कनेक्टेड आपको मिलेंगे। ओके, अब हम लोग कॉन्सेप्ट की तरफ जाते हैं। उससे पहले मैं बताना चाहूंगी कि ये वीडियो आपको दो वॉल्यूम में मिलेगा। इस वॉल्यूम में मैं इस पे बात करूंगी कि व्हाट is risk society, दो या तीन वॉल्यूम में आपको मिल सकता है, छोटे छोटे वीडियोस कोशिश होगी। आ, मैंने पढ़ा है कि बहुत लंबे लंबे वीडियोस बनाने से स्टूडेंट्स क्या होते हैं ना, भाग जाते हैं आधे वीडियोस पे, तो आपको भागना नहीं, आपको अपने कंसेप्ट को क्लियर करना है। अब छोटे छोटे ऐसा फैक्ट तो मुझे बताना नहीं ना कि मैं फैक्ट बता बता के आगे पढ़ूं, थोड़ा आगे चलूं, थोड़ा सा समय तो लग ही जाता है। ट्राई टू अंडरस्टैंड और हैव अ पेशेंस, पेशेंस रखिए और पूरा कॉन्सेप्ट पे ध्यान दीजिए। ओके, आगे बढ़ते हैं, कंसेप्ट पे आगे हम आज आते हैं। तो Ulrich Beck risk society, देखिए ये शुरुआत कैसे करते हैं। आ, मैंने ये पूरा सोर्सेज हैरलम्बॉस की जो नई सबसे नई एडिशन आई है 2020 में, उस किताब से मैंने इस नोट्स को बनाया है। और एक दो वेबसाइट हैं, योर आर्ट लाइब्रेरी आर्टिकल्स जो है उसको मैंने किया है, रिसर्च गेट से भी मैंने लिया है। ओके, तो post modernist claim that classes are dying out, जो पोस्ट मॉडर्निज्म है, पोस्ट मॉडर्निज्म में क्या कहा जाता है कि क्लास जो है वो खत्म हो रहे हैं। देखिए उससे पहले मार्क्स का कॉन्सेप्ट आता है जो कि प्री मॉडर्न सोसाइटी का कंसेप्ट था। जब मॉडर्निज्म या पोस्ट, जब जो इसको ये कहा जा सकता है कि जब मॉडर्न सोसाइटी या इंडस्ट्रियल सोसाइटी, देखिए सोसाइटी का अगर हम डिवीजन करेंगे तो प्री मॉडर्न सोसाइटी मिलेगा, फिर मॉडर्न सोसाइटी मिलेगा और पोस्ट मॉडर्निज्म मिलता है, ठीक है। ऐसे क्लासिफिकेशन होता है। अगर जनरल क्लासिफिकेशन की हम बात करें तो प्री मॉडर्न सोसाइटी अलग है, जो मॉडर्न सोसाइटी था या सो कॉल्ड इंडस्ट्रियल सोसाइटी भी जो है जिसे हम कहते हैं, उसमें क्लासेस थे, क्योंकि मार्क्स का जो कॉन्सेप्ट है क्लास स्ट्रगल का, उसमें उन्होंने क्लासेस की तो बात की ना कि हर सोसाइटी में दो तरह के क्लासेस होते हैं। इंडस्ट्रियल सोसाइटी में भी दो तरह के क्लासेस होते हैं, एक कैपिटलिस्ट क्लास, बॉर्जुइस क्लास होता है, प्रोलिटरेट क्लास होता है। ये क्लासेस के एग्जिस्टेंस की बात मार्क्स करते हैं, कहाँ पर करते हैं? इंडस्ट्रियल सोसाइटी में। वेबर ने भी क्लासेस की बात की है, पर जब उलरिच और फिर पोस्ट मॉडर्निस्ट जो आए उन्होंने कहा कि नहीं, क्लासेस अब खत्म हो रहे हैं, ठीक है। जो आज का पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी है उसमें क्लासेस आर डाइंग आउट, ठीक है, क्लासेस जो है वो धीरे धीरे खत्म हो रहे हैं, ठीक है। Beck also suggested that contemporary societies are undergoing transformation. Beck भी यही कहते हैं कि जो आज का समाज है, जिस समाज में हम जी रहे हैं, ठीक है, जो आज का समाज है, उन्होंने अपनी बुक कब लिखी है? 99 में लिखी है, 91 में लिखी है। उस समय उन्होंने कहा कि जो आज का समाज है वो डेफिनेटली ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहा है। ट्रांसफॉर्मेशन का हिंदी में होता है रूपांतरण, मतलब रूप में अंतर, मतलब जैसे फैमिली का कंसेप्ट है, ठीक है, या मैरिज का कंसेप्ट है। मैरिज का कंसेप्ट एज अ कंसेप्ट तो है ना सोसाइटी में, उसके में ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। लाइक like, पहले हम अरेंज मैरिज करते थे, फिर लव मैरिज करने लगे, फिर अब लिव इन भी आ गया है, ठीक है, इंटर कास्ट मैरिजेस हो रहे हैं, कई तरह के मैरिजेस हो रहे हैं। मतलब marriage concept, marriage as a institution society में एग्जिस्टेंस है, ठीक है, बट ट्रांसफॉर्मेशन में है, लगातार चेंजेस हो रहे हैं। उसी तरह फैमिली कंसेप्ट में ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, मैरिज कंसेप्ट में ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, इसी तरह के बहुत सारे सोशल इंस्टीट्यूशन है उसमें चेंजेस हो रहे हैं। तो सोसाइटी को बेक मानते हैं कि यस, सोसाइटी जो आज का समाज है वो ट्रांसफॉर्मेशन में है, but not into post modern society but into risk society. Beck ने कहा कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है वो एज अ risk society की तरह हो रहा है, पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी की तरह नहीं हो रहा है, वो risk society की बात कर रहा है। अब ये risk society क्या हो गया, जोखिम समाज क्या हो गया? चलिए उत्तर आधुनिक समाज तो समझ में आता था कि उत्तर आधुनिक समाज की क्या क्या विशेषताएं, आप पोस्ट मॉडर्निज्म अगर जानते हैं तो डेफिनेटली आप समझ रहे होंगे।
बट risk society इन्होंने क्या नाम दिया अभी आपको आगे समझ में आ जाएगा। बेक, Ulrich Beck कैसे शुरू करते हैं, उन्होंने बेसिकली माना कि हर समाज का जो विकास होता है, development of each society is undergone with three stages. तीन अलग अलग स्टेजेस में हमारी सोसाइटी आगे बढ़ती है, जो पहले मैंने समझा दिया है, pre modernity, simple modernity and reflexive और late Modernity. प्लीज याद रख लीजिए ये तीन टर्म जिसको हम प्री मॉडर्न सोसाइटी या फिर इंडस्ट्रियल सोसाइटी या पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी हम ये सब कहते हैं। पर बेक ने अलग टर्म दिया कि जो सोसाइटी है चूंकि ट्रांसफॉर्मेशन में है तो समाज स्थिर नहीं ना है, समाज हमेशा से बदलता है, हमेशा समाज क्या होता है, चेंजेस में रहते हैं। आप देख लीजिए बहुत जो प्रिमिटिव सोसाइटी थी उसका नेचर अलग था, फिर आया और मेडिवल सोसाइटी आई, एंशियंट सोसाइटी थी, फिर मेडिवल सोसाइटी थी, इंडस्ट्रियल सोसाइटी आई, मॉडर्न सोसाइटी आई, पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी आई। हमेशा समाज तो बदलता है ना, एक जैसा नहीं होता। आप खुद सोच लीजिए, आप बचपन में थे तो सोसाइटी का नेचर अलग था, आज सोसाइटी का नेचर अलग है। मैंने तो खुद अपने लाइफ में बहुत चेंजेस देखा है। क्या जब हम लोग छोटे थे इतना डिजिटलाइजेशन तो था ही नहीं ना, हम लोग सोचते थे कि काश एक ऐसा फोन हो जिसमें हम लोग एक दूसरे का चेहरा देख ले। अब देखिए अब ये सारी चीज आ गई। मतलब समाज जो है वो स्थिर नहीं है, समाज लगातार परिवर्तनशील है और इस परिवर्तन के जो परिवर्तन के फलस्वरूप जो मतलब चेंजेस जो आए, ठीक है, उसमें जो बेक ने नाम दिया वो दिया pre modernity, simple modernity and reflexive और late Modernity. ये risk society जो है ना, ये इसी late Modernity से जुड़ा हुआ है, इसी इसी से जुड़ा हुआ है risk society. तो एक कंसेप्ट क्लियर हो जाए, कभी कभी ऑब्जेक्टिव आ गया कि risk society is connected with what type of society according to Ulrich Beck, it's pre modernity, simple modernity और रिफ्लेक्सिव और late Modernity. फटाक से टिक लगाइएगा कि late Modernity. ओके, अब कैसे आगे मैं समझाती हूँ, क्योंकि आज तो काम ही है ना risk society के कंसेप्ट को आपको समझाना। ओके, अब सिंपल मॉडर्निटी के बारे में क्या बेक बोलते हैं कि सिंपल मॉडर्निटी जो थी, ठीक है, religion and tradition were replaced by technological rationalisation. फिर मैं पीछे जाती हूँ, इसमें प्री मॉडर्निटी जो रहा समाज, उसमें रिलीजन था, कल्चर था, वैल्यूज का बहुत इंपॉर्टेंस था, ठीक है। पर जब जैसे जैसे we were moving from pre modernity to simple modernity, इसमें क्या हो गया, इसमें क्या हो गया कि रिलीजन और ट्रेडिशन, जो हमारा धर्म है, जो हमारी परंपराएं हैं, वो टेक्नोलॉजिकल रेशनलाइजेशन की तरफ कन्वर्ट होते गई। मतलब क्यों? इसी स्टेज में ना इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, इसी स्टेज में ना साइंटिफिक रेवोल्यूशन हुआ। सत्रहवीं शताब्दी, अठारहवीं शताब्दी का जो दौर था, उससे पहले religion, tradition, values, morality, ethics ये बहुत ज़्यादा हावी था। बट जैसे ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, साइंटिफिक रेवोल्यूशन आया, जिसको हम सेक्युलराइजेशन भी तो कहते हैं ना, तो रिलीजन और ट्रेडिशन जो है वो धीरे धीरे किस में बदल गए? टेक्नोलॉजिकल रैशनलाइजेशन में बदल गए, प्रौद्योगिकी तार्किकरण में बदल गए। ये टर्म Ulrich Beck ने दिया है। And we can solve the problem by science and technology. धीरे धीरे हम हर चीज की समस्या किससे, उसका निराकरण किससे करने लगे? We were solving our problems by helping science and technology. हम विज्ञान की का, प्रौद्योगिकी का सहारा लेकर के हम हर समस्या को सुलझाने का प्रयास करने लगे। ओके, इतना समझ में आया आप लोग को? आगे बढ़ते हैं। Beck sees risk society as a product of latest phase of human development. Beck ने इस risk society का कनेक्शन किससे किया है? जो मानव विकास का तुरंत का फेज है, लेटेस्ट फेज है, उससे इस risk society को कनेक्ट करने की कोशिश किया है, जिसको हम कह सकते हैं रिफ्लेक्सिव या late Modernity से कनेक्ट करने की कोशिश किया है, पीछे मैंने बताया। In other words, we can say that in the period of reflexive modernity, a risk society becomes established. कि जो late Modernity का फेज था, यही जो मैंने बताया ये वाला, ठीक है, लेट मैं कर दे रही हूँ, ये late Modernity के फेस में ही risk society हमें देखने को मिलता है। ये लाइन इंपॉर्टेंट है। पहले क्या गया, in earlier simple modernity science and technology help to reduce material scarcity as a living standard grew. देखिए कहा का क्या कहा, जो जो बीच वाला स्टेज था सिंपल मॉडर्निटी, मतलब pre modernity and then simple modernity, जिसमें टेक्नोलॉजिकल रेशनलाइजेशन आया, उसमें क्या हुआ कि जो भी हमारी बेसिक नीड्स होती थी ना, हमें जो भी मटेरियल्स की ज़रूरत होती थी, आ, उसका सोल्यूशन कौन लाता था? साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने लाया। मतलब जैसे जैसे हमारा लिविंग स्टैंडर्ड आगे बढ़ा, हर बेसिक नीड्स को फुलफिल करने के लिए कौन आया? साइंस और टेक्नोलॉजी। फॉर एग्जाम्पल मैंने, मैं बताने जा रही हूँ कि लाइक हमारा पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ने लगा, ओके, पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ा तो हमारी नीड्स बढ़ी ना, हमारा ज़रूरत था वो बहुत बढ़ा। मतलब जो एक मीटर कपड़े में एक लोग की ज़रूरत होती थी, अब सौ लोग आ गए तो सौ लोग हैं और एक मीटर कपड़ा है, कैसे पूरा होगा? तो अब साइंस एंड टेक्नोलॉजीज ने बड़े बड़े इंडस्ट्रीज बनाए, बड़े बड़े फैक्ट्रीज बनाए और उसमें फटाक से प्रोडक्शन शुरू होने लगा। मतलब एक घंटे में सौ मीटर कपड़ा रेडी। आ और वो जो पॉपुलेशन तेजी से बढ़ रही थी उनकी नीड्स इसी साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने फुलफिल की। फॉर एग्जाम्पल आप इंडिया में, इंडिया के पर्सपेक्टिव में देखिए कि ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ, ठीक है, 1960 के दशक में हरित क्रांति आती है। ग्रीन रेवोल्यूशन के पहले का एरा क्या था, क्यों हुआ आखिर ग्रीन रेवोल्यूशन, कि हमारा पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ा और जो हमारे यहाँ राइस का प्रोडक्शन था, वीट का प्रोडक्शन था, वो उतना ज़्यादा नहीं था। हमारे यहाँ भूखमरी आ गई। इवन हमको पता नहीं कितने करोड़ अनाज जो है हमें अमेरिका से आयात करने पड़े, इंपोर्ट करने पड़े, ठीक है। पर जैसे ही ग्रीन रेवोल्यूशन आता है, पेस्टिसाइड्स का यूज़ हुआ, इंसेक्टिसाइड्स का यूज हुआ, यूज़ हुआ, फिर जेनेटिक जो मॉडिफाइड क्रॉप्स होते हैं उनका इस्तेमाल होना शुरू हुआ और इतना प्रोडक्शन हो गया, इतना प्रोडक्शन हो गया कि हमारी ज़रूरत तो फुलफिल हुई, साथ में हमने एक्सपोर्ट भी करना शुरू कर दिया गेहूं और चावल का। ये हुआ ना, वही ये लाइन कहा जा रहा है कि जैसे जैसे मैं आ, हमारी सिंपल मॉडर्निटी स्टेज में हमारी नीड्स बढ़ती गई तो उस नीड्स को फुलफिल करने के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने काम किया। However, a consequences of economic growth and the development of science and technology has been the creation of new problem of risk emerging from human activity which have gave rise to growing environmental problems. अब यहाँ से कॉन्सेप्ट शुरू होता है risk society का कि यस, साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने हमारी नीड्स को फुलफिल किया, हमें उतने मटेरियल दिए कि हमारे सारे बेसिक नीड्स फुलफिल हुए, पर उसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या पड़ा, उसका प्रभाव क्या पड़ा, उसका प्रभाव ये पड़ा कि हमारा समाज जोखिम में आने लगा, ठीक है। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया ग्रीन रेवोल्यूशन का, आप देखिए ग्रीन रेवोल्यूशन ने प्रोडक्शन तो बहुत एनहांस कर दिया, बट उसका असर आज इन्वायरमेंट पे कितना ज़्यादा है। मतलब हम पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स वाला खाना खा खा के खा खा के आज देख लीजिए स्किन प्रॉब्लम्स बहुत बढ़ गई। कैंसर जैसे जो रोग रेयर होते थे, आज कैंसर बहुत कॉमन बीमारी में से आ गया सामने। वाई का why soil become polluted, water become polluted, air become polluted. क्यों ऐसा हुआ कि आज हवा, पानी, जल, आ, सारी कुछ पॉल्यूट, सारी कुछ चीजें पॉल्यूट होते गई, ठीक है। This is called risk society. आज हमारा समाज जोखिम में जी रहा है, आज हम जोखिम में जी रहे हैं। एंड सिर्फ इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम नहीं, हमारे social impact, political impact, economic impact भी पड़े। तो मेनली Ulrich Beck ने इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स की बात तो की ही की है, risk society में उन्होंने बाकी और तरह के रिस्क की भी बात की है। मैं आगे बताऊंगी। Beck does not confine his examination of risk to the environment. For example, he discusses the importance of terrorism as a risk as, as well, but the environment is the central to his work. Ulrich Beck ने बाकी और क्षेत्रों में भी रिस्क के कॉन्सेप्ट को समझाया है, लाइक टेररिज्म को भी बताया, जो टेररिज्म है, नक्सलिज्म है, ये सारे प्रॉब्लम्स जो बढ़ते गए उसकी वजह से उसको, उसके भी कॉन्सिक्वेंसेस को उन्होंने बताया, पर इन्वायरमेंट उनका कोर कंसर्न था। ओके, मेरे ख्याल से अब आपका risk society का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ओके, मैं पहले बहुत अच्छे से समझती हूँ और फिर आपको समझाती हूँ। Okay, in simple modernity most conflicts concern the distribution of wealth. जब सिंपल मॉडर्निटी थी, वो बीच वाला जो स्टेज था, pre modernity, simple modernity and reflexive और late Modernity, तो जो सिंपल मॉडर्निटी थी, जब टेक्नोलॉजिकल रैशनलाइजेशन का दौर था, उस समय वेल्थ का distribution is was the main challenging issues. ठीक है, कैसे धन का बंटवारा हो सके वो एक चैलेंजिंग इशू था। Okay, A shortage of wealth was widespread problem. Most people suffered from genuine material need. उस समय क्या था कि ज्यादातर लोग, एक मिनट, ज्यादातर लोग की समस्या क्या थी या ज्यादातर लोग किस प्रॉब्लम से ग्रसित थे, इसी जेन्युइन मटेरियल नीड से। मतलब लोगों की जो जेन्युइन नीड थी उसकी भी दिक्कत थी और वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं था ठीक से। The inequality produced by the class structure in simple modernity were analyzed by writers such as Karl Marx and Max Weber. मैंने स्टार्ट ही इसी से किया है कि आप जब मार्क्स की थ्योरी और वेबर की थ्योरी पढ़े हैं, मैंने भी वीडियो बनाया है, उसमें आपने यही देखा है ना कि वेल्थ का जब डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है, जैसे बॉर्जुइज और प्रोलिटरेट दो क्लास होते हैं, बॉर्जुइज जिसका इंडस्ट्रीज पे पकड़ अच्छा होता है, जो इंडस्ट्रीज के मालिक होते हैं, और प्रोलिटरेट जो होते हैं वो वहाँ पर काम करते रहते हैं, ठीक है, जो सर्वहारा वर्ग होता है, तो उन दोनों में वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल नहीं होता। And this is the cause of class conflict. वर्ग संघर्ष का यही तो कारण है ना, जब वेल्थ का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होने लगेगा तो फिर क्लास कंफ्लिक्ट जैसे कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएंगे। तो वही मार्क्स ने बताया कि जो वो Ulrich Beck ने एग्जाम्पल दिया कि सिंपल मॉडर्निटी में वैसा वो जो सोसाइटी का स्टेज था वहां पर वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल नहीं था, and that was the main cause of class conflict. The inequality produced by the class structure in simple modernity were analyzed by the uh, writers such as Karl Marx and Weber's. Since there was insufficient wealth to grow around, the most important conflicts in society concerned the distribution of wealth. यही कहा गया कि उस समय जो भी conflict होते थे, it is only because of the, uh, unequal distribution of wealth. Okay, मैंने इसको हिंदी में भी यहाँ पर लिखा है। आगे क्या बेक बोलते हैं कि however in Western Europe, Western Europe की अगर बात किया जाए और अगर उसी के तरह के जो और हेल्दी सोसाइटीज़ हैं, ठीक है, वेस्ट यूरोप में आप देख लीजिए तो सारे कुछ आ जाएंगे, पोर्टुगल, स्पेन, जर्मनी, फ्रांस, ये, अ, सारे ची-, सारे, ये सारे, उम, कंट्रीज आ जाएंगे। Due to scientific revolution and industrial revolution, technological development have led to a greatly increased productive capacity and a reduction in material need. जब वहाँ पर सत्रहवीं शताब्दी में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन और साइंटिफिक रेवोल्यूशन होता है तो बहुत तेजी से प्रोडक्शन होते हैं। प्रोडक्शन होने की वजह से जो मटेरियल नीड था वो लोगों को आसानी से पूरा हो जाता है, ठीक है, और लोगों के मीट जो नीड है वो फुलफिल हो जाते हैं। इसको मैंने टेबल में एक चार्ट में शो किया, मैं आपको ऐसे दिखा देती हूँ कि industrial revolution plus scientific revolution ये होता है, दोनों कब हुआ है, सेवनटीन्थ सेंचुरी के आसपास हुआ है टेक प्लेस। तो इन दोनों से क्या हुआ, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हुआ। टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट से क्या हुआ कि हमारे प्रोडक्शन में इंक्रीमेंट हुआ, हमारा इंक्रीज इन प्रोडक्शन, जो हम एक दिन में एक मीटर कपड़ा बनाते थे अब एक घंटे में हम सौ मीटर कपड़ा बनाने लगे। तो इस तरह से मटेरियल इंक्रीज करने लगा और इंक्रीज मटेरियल से क्या हुआ कि लोगों के नीड फुलफिल होने लगे। और फिर क्या हुआ कि the struggle for daily bread has lost, जो रोज की, आ, जिसको कहा जाता है ना रोज की रोटी के लिए संघर्ष, वो कम होने लगा। ओके, समझ में आ गया आपको? आगे बढ़ते हैं। इसलिए मैंने वो चार्ट एक बना दिया ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। Beck argues that up to early 1970s, material scarcity was going to be end, especially in Germany and other wealthy countries. 1970 के दशक तक आते आते जो इस, अ, स्पेशली जो वेल्दी, अ, कंट्रीज थी, जैसे जर्मनी, फ्रांस, ये सब जो कंट्रीज थी, वहाँ पर लोगों का, अ, जो मटेरियल स्कार्सिटी थी, लोगों के बीच में जो सामान की कमी थी, वो धीरे-धीरे ख़त्म होने लगी। But it does not mean that all the social and other problems and conflicts are going to be end. पर इसका ये मतलब नहीं हुआ कि अब सारी समस्याएं ख़त्म हो गई। मतलब हमें भौतिक वस्तुओं की ज़रूरत थी, भौतिक वस्तुएं मिल गई, इसका मतलब अब सारी समस्या ख़त्म। ऐसा होता है क्या? नहीं होता है ना।
जैसे आप मान लीजिए घर में एक लैपटॉप लाइए, आप सोचिए कि इस समय आज के एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ, लैपटॉप लाइए, आप सोचिए कि वाह वाह अब मेरी सारी समस्या अब खत्म हो जाएगी। बट अब लैपटॉप से क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। आप लैपटॉप बहुत यूज़ करेंगे तो आपके आईज में प्रॉब्लम हो जाएगी, आपके स्किन में प्रॉब्लम होगी, आपकी मेंटल स्टेटस में प्रॉब्लम होगी। लैपटॉप बार-बार बिगड़ेगा तो आपको इकोनॉ-, इकोनॉमिक दिक्कत भी आएगी। आप बहुत हद तक उसमें इन्वॉल्व हो गए तो आपके सोशल रिलेशंस भी प्रभावित हो जाएंगे। बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेज है ना। एक चीज़ के आने से क्या समस्या का अंत होता है? बिल्कुल नहीं। हम चाहे कि समस्या का अंत हो जाए तो प्रॉब्लम्स नेवर एंडेड, कभी समस्या का कोई अंत नहीं होता है। risk society मतलब यही। अब क्या हुआ कि और तरह की समस्या आने लगी। Instead a new series of problems began challenge in such societies. ऐसे समाजों में अब नई तरह के चैलेंजेस, नई तरह की चुनौतियां, नई तरह की समस्याएं हमें देखने के को मिली। क्या ये चार्ट से मैंने बनाया कि अब जो सोसाइटीज थी ऐसे वेल्दी सोसाइटीज, वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन से अब ये किस तरफ शिफ्ट होते गए, रिस्क डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ, which is created by science and technology. ये साइंस और टेक्नोलॉजी ने ही बनाया। आप ओजोन लेयर में डिप्लीशन देख लीजिए, क्यों हुआ? उन वहीं के ऊपर ना हुआ, अमेरिका के ऊपर ही जो कौन सा ओशन है, अटलांटिक या पैसिफिक, कौन सा है, नॉर्थ अटलांटिक है ना, उस ओशन के ऊपर आपको ग्लोबल वार्मिंग दिखता है ना, शायद मैं थोड़ा सा गलत हूँ, देख लीजिएगा, है ना। आपको वहां पर ग्लोबल वार्मिंग में, अरे ओजोन लेयर डिप्लीशन दिखा। ओजोन लेयर डिप्लीशन में क्या है, ओजोन लेयर डिप्लीशन की वजह से उन सारे सोसाइटीज का क्या हुआ कि उन्होंने इतना हद तक क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स का, अ, इमिशन किया जिससे कि ये नई समस्या आ गई। अब ओजोन लेयर डिप्लीशन की वजह से ग्लोबल वार्मिंग आ गया, क्लाइमेट चेंज आ गया, ये जैसी समस्याएं साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने दे दी। यही तो है ना risk society. In other words, it can be said that science and technology came to be seen as a creating problems rather than solving problems. ये देखने को मिले, ये जो साइंस है टेक्नोलॉजी, सो कॉल्ड साइंस वाले अपने आप को बड़ा दावा ठोकते हैं ना, उनसे आप ऐसे आर्ग्यूमेंट्स, जब भी साइंस वर्सेस ह्यूमैनिटीज और सोशल साइंसेज में डिबेट हो तो आप कहिएगा कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने सिर्फ प्रॉब्लम सॉल्व नहीं किया है, इसने risk society जैसे कंसेप्ट को भी जन्म दिया है। ओके, एक ये चार्ट मुझे मिला, अब पता नहीं सोर्स ये रिसर्च गेट से है, मैंने इसको thirty first first twenty twenty two को रिट्रीव किया था। इसमें इन्होंने देखिए एग्जाम अच्छे से आ, वो बनाया है। प्री मॉडर्निटी और ट्रेडिशनल सोसाइटी, सिंपल मॉडर्निटी और इंडस्ट्रियल सोसाइटी, Reflexive Modernity और risk society. ठीक है, ये तीन में था जो मैंने सोसाइटी के डेवलपमेंट और इमरजेंस की बात की है। प्री मॉडर्निटी और ट्रेडिशनल सोसाइटी में क्या है, incalculable threat, no knowledge of when the next catastrophe will come. जो हमारी प्री मॉडर्निटी सोसाइटी थी, इंडस्ट्रियल सोसाइटी थी, मतलब बारहवीं तेरहवीं शताब्दी के पहले की बात किया जाए वर्ल्ड हिस्ट्री के कॉन्सेप्ट में, तो उस समय जो थ्रेट था वो हम नहीं समझ पाते थे कि अब ये थ्रेट, मतलब हम डरते नहीं थे क्योंकि हमें पता ही नहीं था कि अगला कैटस्ट्रॉफी कब आएगा। जो मॉडर्निटी सोसाइटी आई, मॉडर्न सोसाइटी आई, इंडस्ट्रियल सोसाइटी आई, इसमें कैलकुलेबल रिस्क था। और अब जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अत्यधिक काम करने से जो Reflexive Modernity आ गई है वो क्या है, उसमें अगेन हम अपने रिस्क को कैलकुलेट नहीं कर सकते। ठीक है, नेक्स्ट है, अगर देखा जाए तो organisation logics local, organisational logics national, organisational logic global. यहाँ पर प्री मॉडर्निटी में हर कुछ लोकल लेवल पे होता था, सिंपल मॉडर्निटी में नेशनल लेवल पे, और अब जो risk society है इसमें हम ग्लोबल लेवल पे सोचते हैं। प्री मॉडर्निटी में बिलीफ्स एंकर्ड इन ट्रेडिशन, जो हमारे विश्वास थे हमारे परंपराओं से जुड़े हुए थे। इसमें faith in progress and reasons, इसमें हम अब रीजंस पे आने लगे, तर्क पे आने लगे, और यहाँ पर Reflexive Modernity पे आए। आगे Reflexive Modernity और क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर नेचुरल कैटेस्ट्रॉफी से दिक्कत होती थी, यहाँ पर इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट्स ज़्यादा हुए, और अब जो चल रहा है यहाँ पर रेडियो एक्टिव लीक जो है वो दिक्कत है। इस सोसाइटी में प्री मॉडर्निटी और ट्रेडिशनल सोसाइटी में हंगर जो था, भूखमरी जो थी, वो एक कोर पॉइंट था। यहाँ पर इनइक्वालिटी कोर पॉइंट आया। इनइक्वालिटी मतलब कि क्लास है तो इनइक्वालिटी दिखेगा ही, और risk society जिस समाज में हम जी रहे हैं उसमें फियर है। फियर आप होता है ना, डर लगता है हमें कैंसर जैसे रोग से कि हे ईश्वर सब रोग दे दो, कैंसर मत देना, ऐसे हम सोचते हैं ना, हम डरते हैं। बहुत तरह तरह की नई बीमारियां जन्म ले रही हैं, मतलब ऐसी बीमारियां जिनको हम सोचते नहीं थे। तो अब फियर वाला समाज हमें सामने देखने को आ रहा है। अगले वीडियोस में मैं प्रॉब्लम ऑफ risk society देखूंगी क्योंकि ज़्यादा लंबा हो रहा है। ये सोर्सेज हैं, आप देख सकते हैं, ये सोर्सेज हैं, आ, मैं हाईलाइट कर दे रही हूँ।
ओके, ये दिख जाएगा आप लोग को, छोड़िए ये, ठीक है, ये सोर्सेज है। अब ये छूटा है हमारा प्रॉब्लम ऑफ risk society, क्योंकि मैं अगले, अ, अगला जो पार्ट टू बनाऊंगी उसमें मैं रिस्क सोसाइटीज़ के प्रॉब्लम को समझाऊंगी कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स बेक ने आइडेंटिफाइड किए थे, पॉइंट आउट किए थे, हाईलाइट किए थे। और उसमें एनवायरमेंटल प्रॉब्लम को तो डेफिनेटली उन्होंने कोर पे माना था, पर अदर सोशल प्रॉब्लम्स और इकोनॉमिक प्रॉब्लम को भी उन्होंने, अम, हाईलाइट किया है। और फिर, उम, आगे उसी में मैं Reflexive Modernity को और क्लियर करके समझाऊंगी। ओके, आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, अपने ब्यूटीफुल कमेंट्स देते रहिए और सब्सक्राइब करते चलिए। फिर जल्दी ही जल्दी मिलूंगी क्योंकि पार्ट टू ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दो दिन में कोशिश करूंगी कि डाल दूं। Okay, till then good bye, take care, ध्यान रखिएगा आप सभी अपना। और कुछ और क्वेरीज हो, किसी ने दीपांकर गुप्ता पे भी बोला है, मैं डेफिनेटली।